Calculate the amount of external equities as on 31st March 2023 in the following cases. On 31st March 2023 total assets and capitals were rupees 15 lakh and 10 lakh 50,000 respectively. आपको टोटल एसेट्स दी हुई हैं और कैपिटल्स की इंफॉर्मेशन गिवन है। अब आपको इसमें क्या निकालना है, एक्सटर्नल इक्विटीज़ निकालना है। एक्सटर्नल का मतलब होता है बाहर, बाहर क्या है, आपने बाहर कितना देना है, तो इसका मतलब क्या है, आपको लाइबिलिटीज़ फाइंड आउट करनी है इसके अंदर। हमारा फॉर्मूला क्या होता है, देखो total assets is equal to liabilities plus capital होता है। अब हमें क्या बताना है, एक्सटर्नल इक्विटीज। एक्सटर्नल इक्विटी मतलब आपको क्या निकालना है, लाइबिलिटीज फाउंड आउट करनी है। अब इसके अंदर जो जो आपको वैल्यू दी हुई है, हमें क्या दी हुई है, टोटल एसेट्स ये भी दिया है और आपको क्या दिया है, कैपिटल दिया है। तो इसका मतलब कैपिटल को इधर आके माइनस कर देंगे तो इसका मतलब हमारा एक फॉर्मूला बन जाएगा, total assets minus life, sorry total assets minus capital is equal to क्या बचेगा हमारा, लाइबिलिटीज, जो कि इसी को ही हमें क्या निकालना है, एक्सटर्नल इक्विटीज। अब क्या होगा, एसेट्स में से कैपिटल का अमाउंट माइनस कर दो। एसेट्स कितनी है आपके पास, 15 लाख, इसमें से 10,50,000 को माइनस कर दो तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, 4,50,000, जो कि आपकी क्या हो जाएगी, एक्सटर्नल इक्विटीज हो जाएगी। इस पार्ट में हमें यही निकालना था। अब बी पार्ट रीड करें। On 1st April 2022, Mukesh started a business with a capital of rupees 3 lakh and a loan rupees 3 lakh borrowed from a friend. उसने क्या किया, लोन लेकर और मनी लगाकर बिजनेस स्टार्ट किया। During the year he earned a profit of rupees 1,50,000 और उसने प्रॉफिट अर्न किया कितना, 1,50,000 का। On 31 March 2021 total assets आपको दी हुई हैं 15 लाख। अब आपको इस पार्ट में जो जो इन्फॉर्मेशन दी थी वो हमने लिख ली। फर्स्ट अप्रैल की कैपिटल जो उसने बिजनेस स्टार्ट किया था दैट्स कॉल्ड ओपनिंग कैपिटल। आपको क्या दी हुई है, ओपनिंग कैपिटल। आपने बोरोड मनी, बोरोड मनी का मतलब होता है कि आपने उधार लिया, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, लोन हो गया, जो कि लाइबिलिटी का पार्ट है।
नेक्स्ट आपको दिया था प्रॉफिट और टोटल एसेट्स। टोटल एसेट्स भी कौन सी दी थी? थर्टी फर्स्ट मार्च की दी थी। अब हमें इसमें भी क्या निकालना है, इस पूरे क्वेश्चन के अंदर एक्सटर्नल इक्विटीज निकालनी है। क्या निकालना है? External equities. अब देखो एक्सटर्नल इक्विटीज का मतलब क्या होता है, मतलब आपको टोटल लाइबिलिटीज फाइंड आउट करनी है। क्या फाइंड आउट करनी है? Total liabilities. अब टोटल है, आपको एक मतलब पार्ट दिया है, बोरोड मनी लोन लिया है थ्री लाख का, वो आपका टोटल लाइबिलिटी नहीं है। एक्सटर्नल मतलब आपको और भी हो सकती है, जैसे क्रेडिटर्स हो सकता है या कोई आउटस्टैंडिंग रेंट हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो लाइबिलिटी के अंदर आती हैं। हमें टोटल बताना है, बट ये क्या एक पार्ट है, हमें कैसे करना है? देखो हमारा एक फॉर्मूला होता है, टोटल एसेट जो होती हैं वो क्या होती हैं? लाइबिलिटीज प्लस कैपिटल। अब इस कैपिटल के अंदर अगर कोई प्रॉफिट हो तो उसको क्या कर दोगे? प्लस कर दोगे। अगर कोई लॉस होता है तो माइनस कर देते हैं। कोई ड्राइंग्स होती है तो उसको भी माइनस कर देते हैं। कोई एक्सपेंसेस होगा उसको भी क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे। और अगर कोई इनकम होती है तो उसको क्या कर देंगे? प्लस कर देंगे। तो इन सबको प्लस माइनस करके वो आपकी क्या होती है? कैपिटल का ही पार्ट होता है, उसके अंदर एडजस्ट कर देते हैं। अब हमें क्या निकालनी है? टोटल लाइबिलिटीज, मतलब एक्सटर्नल इक्विटीज। तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा? लाइबिलिटीज को इधर ही रहने देते हैं, कैपिटल को इसमें से आके माइनस कर देते हैं। लेकिन पहले हम इसको क्या करते हैं, जो भी इसके अंदर चीज़ें दी हैं उसको एडजस्ट कर देते हैं। टोटल एसेट्स आपको दी हैं, कितनी है? Fifteen lakh is equal to liabilities तो हमें निकालनी है, तो इसकी जगह हम यही लिख देते हैं एक्सटर्नल इक्विटीज प्लस इसमें ब्रैकेट लगा देते हैं। कैपिटल कितनी है सबसे पहले? थ्री लाख। अब इसके अंदर आपको क्या दिया है? बोरोड मनी। बोरोड मनी इसी के, इसी का पार्ट है। अब उसके बाद प्रॉफिट दिया तो प्रॉफिट इसके अंदर जाके क्या कर देंगे हम? प्लस कर देंगे। और आपको तो कुछ तो दिया नहीं है, तो इसका मतलब इसके अंदर ये आपकी लॉस ड्राइंग्स वगैरह कुछ नहीं दिया, तो ये टोटल आपकी कैपिटल आ जाएगी। इसको क्या करते हैं, फिफ्टीन लाख इधर ही रहने देते हैं, इसको एक्सटर्नल इक्विटीज को भी इधर ही रहने देंगे, इसका टोटल कर लेते हैं। ये क्या आ गया? फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब इसको इधर आके क्या कर दो, माइनस कर दो।
ये आपकी आ जाएंगी एक्सटर्नल इक्विटीज। कितनी आ जाएंगी? टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये आपकी आ गई एक्सटर्नल इक्विटीज। अब एक चीज़ देखो, इसके अंदर हमें क्या दिया था? बोरोड मनी, लोन दिया था, तो वो इसी के अंदर इंक्लूड है। मतलब थ्री लाख आपने लिया था, बाकी के जो, जो भी होंगे सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड वो आपका बाहर से आपने कुछ भी आउटस्टैंडिंग रेंट होगा या क्रेडिट से गुड्स परचेज किया होगा। हमें क्या बताना था? टोटल बताना था। तो टोटल क्या होगा? टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये क्वेश्चन का इसका बी पार्ट भी हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब सी पार्ट जो इस हमारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस का लास्ट पार्ट है वो हम इसको अब इसमें कंप्लीट करते हैं। अपनी अपनी स्क्रीन पर देखो। On first April 2022 Ramesh started business with a capital of rupees three lakh. Business start किया इसने, opening capital and a loan of rupees three lakh borrowed from a fixed, और उसने लोन ले लिया थ्री लाख रुपीज़ का। During the year he earned a profit of rupees one lakh fifty thousand, introduced an additional capital of rupees one lakh eighty thousand and had withdrawn 90,000 for his personal use. 31st March 2023 total assets were rupees 15 lakh. इसमें भी हमें क्या निकालनी है? टोटल एक्सटर्नल इक्विटीज निकालनी है। अब हमें इस पार्ट में जो जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है वो हमने नोट डाउन कर ली। सबसे पहले आपको क्या दिया था, उसने बिजनेस स्टार्ट किया था, फर्स्ट अप्रैल की कैपिटल दी है, दैट्स कॉल्ड ओपनिंग कैपिटल। उसके बाद उसने बोरोड मनी करी थी, मतलब उधार लिया था जब बिजनेस स्टार्ट किया था, तो ये क्या हो गया उसके लिए? लोन हो गया। अब एडिशनल कैपिटल जो ड्यूरिंग द ईयर उसने बीच में लगाई थी बिजनेस को एक्सटेंड करने के लिए, ड्राइंग्स दिए आपको, प्रॉफिट दिया और एसेट्स। एसेट्स जो दिए हैं आपको थर्टी फर्स्ट मार्च की दी हैं और जो कैपिटल दी है वो आपको फर्स्ट अप्रैल की दी है। तो हमारा जो सबसे पहले फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, total assets is equal to liabilities plus capital. अब जो हमें कैपिटल दी है वो हमें कौन सी दी है, ओपनिंग कैपिटल। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें जो एसेट्स दिए वो थर्टी फर्स्ट मार्च के दिए, तो हम ऐसे ही थर्टी फर्स्ट मार्च की क्लोजिंग कैपिटल निकाल लेंगे। क्लोजिंग कैपिटल का जो फॉर्मूला होता है दूसरा, वो क्या होता है हमारा, ओपनिंग कैपिटल, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ बट आपने नहीं लिखना है, प्लस बीच में, अ, स्टार्टिंग में पैसा लगाया, बीच में पैसा लगाया, एडिशनल कैपिटल अगर आपने निकाल लिया तो उसे क्या बोलेंगे, ड्राइंग्स, और लास्ट में अगर आपको प्रॉफिट होगा तो उसको क्या करोगे, प्लस, और अगर लॉस होता है तो माइनस। अब हम इसमें वैल्यूज पुट कर देते हैं, हमारी क्लोजिंग कैपिटल आ जाएगी। क्यों? क्योंकि हम अगर टोटल एसेट में से कैपिटल को माइनस करेंगे तो वो भी क्लोजिंग होनी चाहिए ना। अगर ये क्लोजिंग है तो ये भी क्लोजिंग, या तो फिर आप क्या कर सकते हो, यहीं पर ही टोटल एसेट्स की जगह वैल्यू लिख के यहीं कैपिटल के अंदर ब्रैकेट्स में आप इसको अमाउंट को लिख के वहाँ पर भी इसको कर सकते हो। नहीं तो इसको क्लियर आपको कोई भी कंफ्यूजिंग ना हो तो हमने ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर लिया। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। सबसे पहले ओपनिंग कैपिटल, ओपनिंग कैपिटल कितनी है? 3 लाख रुपीस। एडिशनल कैपिटल कितनी है? 1,80,000। ड्राइंग्स कितनी है? 90,000। प्रॉफिट या लॉस में से क्या गिवन है? प्रॉफिट गिवन है, तो इसमें हम प्लस कर देंगे 1,50,000। अब इसको कैलकुलेशन कर लेते हैं, ये भी प्लस, ये भी प्लस, ये भी प्लस, इन सबको प्लस कर लेते हैं। 3 लाख में से 1,80,000 प्लस करेंगे तो 4,80,000, 4,80,000 प्लस 1,50,000, 5,80,000 प्लस 6,30,000। उसमें से हम क्या करेंगे, 90,000 को माइनस कर देंगे। अब कितना हो जाएगा, इसमें से इसको माइनस करेंगे, 5,40,000 की आपकी क्या आ जाएगी हमारे पास, क्लोजिंग कैपिटल। बट हमें इस क्वेश्चन के अंदर उसने ये बोला है कि आपको एक्सटर्नल इक्विटीज़ बतानी है। एक्सटर्नल इक्विटीज़ का मतलब क्या होता है, आपको लाइबिलिटीज़ बतानी है। अब हमारा इसी फॉर्मूले के अंदर हम वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं। यहीं पर ही टोटल एसेट्स आपको गिवन थी कितनी, 15 लाख। एक्स लाइबिलिटीज़ की जगह आप क्या लिख दोगे, external equities plus closing capital आपका आ गया 5,40,000। अब इसको इधर आके माइनस कर दो 15 लाख में से 5,40,000, तो इसका जो आंसर आ जाएगा, इसमें से माइनस करोगे तो वो 9,60,000 जो आ जाएगा वो आपके लिए क्या हो जाएंगी, एक्सटर्नल इक्विटीज। यही हमें फाइंड आउट करना था, ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर है। अब एक चीज़ और, इसमें हमें ये बोरोड मनी दिया था, बोरोड मनी कितना है, 3 लाख रुपीस। ये हमने कहीं पर भी यूज़ नहीं करा। क्यों नहीं करा? क्योंकि ये क्या है, हमारी लोन है। लोन क्या होता है, लाइबिलिटी होती है। हमें टोटल बताना था, ये उसका पार्ट है। तो ये 3 लाख रुपीस क्या है, इसके अंदर क्या है, इंक्लूड है, क्योंकि हमने टोटल चीज़ बताई है। वो इसके अंदर उसने पहले लिया होगा, 3 लाख लिया होगा, बाकी की फिर से आके उसकी लाइबिलिटीज़ हो गई होंगी, कुछ क्रेडिटर्स हो गए होंगे या कुछ आउटस्टैंडिंग होगा, तो ये इसके अंदर क्या है, 3 लाख रुपीज़ इंक्लूड है। हमारा ये वाला क्वेश्चन भी क्या होता है यहाँ पर कंप्लीट होता है।